हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE, madhya pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे मध्यप्रदेश के अप्रैल माह के करंट अफेयर के बारे में। ये वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है और ये वीडियो वन लाइनर है। दोस्तों मैं मेरा ये मानना है कि अगर आप वन लाइनर क्वेश्चन देखते हैं तो दोस्तों इससे ज़्यादा आपको फायदा होता है। अगर ऑप्शन के बेस पर आप क्वेश्चन करते हैं तो उससे आपको कम फायदा होता है क्योंकि वहां पे ऑप्शन ढूंढना पड़ता है, लेकिन यहाँ पे वन लाइनर में ये होता है कि आपको एक्यूरेट आंसर ही प्राप्त होता है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर बिना समय गवाए। तो आपको ये याद रखना है, आपके सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, कोरोना कवच ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो यह भारत सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। ओडिशा दिवस कब मनाया जाता है? तो ओडिशा दिवस प्रत्येक एक अप्रैल को मनाया जाता है और इसे उत्कल दिवस के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन के द्वारा राजकुमारी मारिया टेरेसा का निधन हुआ, ये किस देश की राजकुमारी है? तो यह यूनाइटेड किंगडम यानी यूके की राजकुमारी है जिनका हाल ही में कोविड नाइन्टीन से निधन हुआ है। दोस्तों आपको बता दें ये पहली राजकुमारी है जो किसी शाही परिवार से कोरोना के कारण जिनकी डेथ हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र द्वारा मौजूद विदेश व्यापार नीति 2020 से बढ़ाकर कितने वर्ष की गई है? तो यह 2021 तक के लिए बढ़ाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना से निर्मल सिंह खालसा का निधन हुआ, इन्हें कौन सा अवार्ड प्रदान किया गया था? दोस्तों इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। आपको बता दें निर्मल सिंह खालसा ये स्वर्ण मंदिर में रागी थे, यानी ये वहां पर गाया करते थे गुरुवाणी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम विकार दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक तीन अप्रैल को ऑटिज्म स्पेक्ट्रम दिवस मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम थी द ट्रांजिशन ऑफ अडल्टहुड, ये इस ऑटिज्म स्पेक्ट्रम विकार दिवस की थीम थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टोनी लुइस का निधन हुआ, इन्होंने कौन सी विधि क्रिकेट को प्रदान की थी? तो यह है डकवर्थ लुईस नियम। इनमें से जो टोनी लुइस थे इनका हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना के संक्रमण से बचने कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? तो आरोग्य सेतु ऐप अप्रैल में भारत सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदेशी मुद्रा भंडारण में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? तो विदेशी मुद्रा भंडारण में भारत का आठवां स्थान है। दोस्तों आपको बता दें भारत का विदेशी मुद्रा भंडारण पैंतीस दशमलव पचास लाख करोड़ रुपए है। वहीं इसमें पहला स्थान है चीन का। चीन का जो विदेशी मुद्रा भंडारण है वह दो सौ चौवन दशमलव नौ लाख करोड़ रुपए है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी के वित्त मंत्रियों की बैठक किस देश में आयोजित की गई है? तो यह सऊदी अरब में आयोजित की गई है। आठ दशमलव पाँच जीरो लाख मजदूरों के खातों में अठासी दशमलव पचास करोड़ रुपए देने वाला राज्य कौन सा है? तो यह मध्यप्रदेश है। मध्यप्रदेश ने हाल ही में आठ दशमलव पचास लाख करोड़ पचास लाख मजदूरों के खाते में अठासी दशमलव पचास लाख करोड़ रुपए ट्रांसफर किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप का स्थानांतरण कब तक के लिए किया गया है? तो यह स्थानांतरण 2022 तक के लिए किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई नैम प्लेटफॉर्म किससे संबंधित है? तो कृषि से संबंधित है ई नाम प्लेटफॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और मालदीव के बीच कोविड नाइन्टीन से लड़ने 6.2 टन चिकित्सा सहायता भेजी गई, उसका नाम क्या है? तो यह है ऑपरेशन संजीवनी। ऑपरेशन संजीवनी भारत और मालदीव के बीच कोविड नाइन्टीन से लड़ने 6.2 टन चिकित्सा सहायता भेजी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीफा ने अंडर 19 महिला फुटबॉल वर्ल्ड कप टाला, इसका आयोजन कहाँ होना था? तो इसका आयोजन नवंबर में भारत में होना था, लेकिन अब ये सर्बिया में आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय समुद्री दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया जाता है। दोस्तों इस बार इसकी जो थीम थी वह थी sustainable shipping for a sustainable planet. ये इस बार समुद्री दिवस की थीम थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संस्था ने बायोसूट को विकसित किया है? तो यह है डीआरडीओ। डीआरडीओ ने हाल ही में बायोसूट को विकसित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और सांसदों के वेतन में कितने प्रतिशत की कमी की जाएगी? तो यह है 30% की कमी की जाएगी सभी के वेतन में। अब दोस्तों बात आई है डीआरडीओ की, तो आपको इसके बारे में कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें। डीआरडीओ का फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation. इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसका जो मोटो है बलस्य मूलम निज्ञानम है और इसकी जो चेयरमैन है वह जी सतीश रेड्डी है। तो आपको इतना डीआरडीओ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने हायर सेकेंडरी कक्षाओं के विद्यार्थियों को ब्रिज कोर्स लॉन्च किया है? तो यह है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश सरकार के द्वारा हायर सेकेंडरी कक्षाओं के विद्यार्थियों को ब्रिज कोर्स लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विल बिस्थर्स का निधन हुआ, ये कौन थे? तो ये एक पॉपुलर सिंगर थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Wisden cricketer of the year किसे चुना गया है? तो बेन स्टोक्स को Wisden cricketer of the year चुना गया है। दोस्तों आपको बता दें, पिछले तीन साल से विराट कोहली इसे जीतते आ रहे हैं, लेकिन इस साल यह अवार्ड बेन स्टोक्स को दिया गया है। ट्यूलिप गार्डन फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया गया है? तो यह श्रीनगर में किया गया है। श्रीनगर में ट्यूलिप गार्डन फेस्टिवल आयोजन किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कोविड नाइन्टीन से लड़ने एस्मा लागू किया गया है किस राज्य में? तो यह है madhya pradesh। Madhya pradesh राज्य में कोविड नाइन्टीन से लड़ने एस्मा लागू किया गया है। दोस्तों अब ये एस्मा है क्या, आपको इसकी फुल फॉर्म के बारे में बता दें। एस्मा का फुल फॉर्म होता है एसेंशियल सर्विसेज मैनेजमेंट एक्ट। इसके द्वारा दोस्तों जो भी उद्योग उद्योगपति हैं या जो किराना स्टोर वाले हैं वो अपने सामान को ज्यादा दामों में नहीं बेच सकते हैं, ये एस्मा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिंक सुपरमून घटना कब हुई है? तो यह सात अप्रैल को हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छियालीस दशमलव पचासी लाख पेंशनधारियों की राशि पेंशन राशि पांच सौ बासठ करोड़ रुपए किस राज्य ने दिए हैं? तो यह madhya pradesh है। madhya pradesh राज्य ने छियालीस दशमलव पचासी लाख पेंशनधारियों को पांच सौ बासठ करोड़ रुपए दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आई फोर्ब्स सूची 2020 में मुकेश अंबानी का स्थान कौन सा रहा है? तो मुकेश अंबानी का इक्कीसवां स्थान रहा है। दोस्तों कोविड नाइन्टीन से पहले इनका तेरहवां स्थान था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्याम सुंदर का निधन हुआ, ये कौन थे? तो ये एक अभिनेता थे जिन्होंने रामायण में सुग्रीव का किरदार निभाया था। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए बन जाता है क्योंकि रामायण ने हाल ही में सारे रिकॉर्ड ब्रेक किए हैं, सबसे ज्यादा देखने वाला सीरियल बना है रामायण, और इनका जो सुग्रीव का किरदार निभाया था उनका नाम था श्याम सुंदर। इनका हाल ही में निधन हुआ है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुरन ग्लोबल रिच लिस्ट में मुकेश अंबानी का स्थान कौन सा है? तो हुरन ग्लोबल रिच लिस्ट में मुकेश अंबानी का सत्रहवां स्थान है। दोस्तों आपको बता दें कुल जो नेटवर्थ है मुकेश अंबानी की वह अड़तालीस सौ करोड़ डॉलर बताई गई है हुरन के द्वारा। इसमें जो सबसे अमीर व्यक्ति हैं वह अमेजन के जेफ बेजोस हैं। इनकी संपत्ति नौ दशमलव आठ दो लाख करोड़ डॉलर बताई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे पेप्सिको का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है? तो यह शेफाली वर्मा को पेप्सिको का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? पर प्रत्येक सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। दोस्तों इस बार जो इसकी थीम रखी गई है वह नर्सों और दाइयों का समर्थन करना, इस बार इसकी थीम रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीआरपीएफ वीरता दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक नौ अप्रैल को सीआरपीएफ वीरता दिवस मनाया जाता है। दोस्तों आपको सीआरपीएफ के बारे में बता दें तो इसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स। इसका जो मोटो है वह है सेवा और निष्ठा है। इसकी स्थापना उनतीस जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में की गई थी। हेडक्वार्टर दिल्ली में है और प्रेजेंट में जो डायरेक्टर जनरल हैं वह है एपी माहेश्वरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक दस अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत पढ़े ऑनलाइन नाम का अभियान किस मंत्रालय द्वारा लाया गया है? तो मानव विकास संसाधन मंत्रालय यानी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा भारत पढ़े ऑनलाइन नामक अभियान लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे मध्य प्रदेश का अतिरिक्त महाधिवक्ता चुना गया है? तो ये हैं धीरेन्द्र सिंह परमार, इन्हें मध्य प्रदेश का अतिरिक्त महाधिवक्ता हाल ही में चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएमएफ के कोविड नाइन्टीन सलाहकार समूह के सदस्य के रूप में किसे चुना गया है? तो ये हैं रघुराम राजन, जो पूर्व आरबीआई गवर्नर हैं। इन्हें हाल ही में आईएमएफ के कोविड नाइन्टीन सलाहकार समूह, समूह के सदस्य के रूप में चुना गया है। दोस्तों बात आई है आईएमएफ की, तो आपको इसके बारे में बता दें, आईएमएफ का full form international monetary fund होता है। इसका फॉर्मेशन 27 दिसंबर 1945 में किया गया था। हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है और इसके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं क्रिस्टीना जॉर्जिया। इसके जो चीफ इकोनॉमिस्ट हैं वह गीता गोपीनाथ हैं, जो भारत की है। तो आपको इतना आईएमएफ के बारे में याद रखना है। हाल ही में किसे इफ्को टोक्यो द्वारा एमडी और सीईओ चुना गया है भारत में? तो ये है अनामिका रॉय। अनामिका राय को इफ्को टोक्यो द्वारा एमडी और सीईओ चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 11 अप्रैल को यह दिवस मनाया जाता है। दोस्तों आपको बता दें, कस्तूरबा गांधी के जन्म दिवस पर यह दिवस मनाया जाता है और इसकी शुरुआत 2013 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में युक्ति नाम का पोर्टल किसने जारी किया है? तो यह है केंद्र द्वारा। केंद्र द्वारा युक्ति नाम का पोर्टल लॉन्च किया गया है। दोस्तों आपको बता दें, युक्ति जो पोर्टल है उसके बारे में young India combat Covid with knowledge, इसका जो फुल फॉर्म है, युक्ति का फुल फॉर्म है young India combating Covid with knowledge. दोस्तों इसे मंत्री रमेश पोखरियाल जो मानव संसाधन मंत्री हैं इनके द्वारा लॉन्च किया गया है। इसमें विद्यार्थी को शारीरिक और मानसिक तौर पर फिट रहने के लिए भी जारी की गई हैं कुछ गाइडलाइंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कब सिंधी भाषा दिवस मनाया गया है? तो यह 13 अप्रैल को मनाया गया है सिंधी भाषा दिवस। दोस्तों आपको बता दें, यह दिवस मध्य प्रदेश में मनाया गया है। एक और इंपोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, 1967 में संविधान की 8वीं अनुसूची में सिंधी भाषा को शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय पेटेंट का शीर्ष आवेदक दिवस कौन सा है, देश कौन सा है? तो यह है चीन। अंतर्राष्ट्रीय पेटेंट का शीर्ष आवेदक देश चीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हजारीलाल रघुवंशी का निधन हुआ, ये कौन थे? तो दोस्तों ये होशंगाबाद से विधायक थे। बात आई है होशंगाबाद की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट इसके बारे में बता दें। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन इटारसी यह होशंगाबाद में ही स्थित है। होशंगाबाद में सिक्योरिटी पेपर मिल भी स्थित है। मध्य प्रदेश का सबसे लंबा पुल तवा नदी पर होशंगाबाद में ही बनाया गया है।
विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र इटारसी के अब्बरख कारखाने में लगाया गया है। सतपुड़ा जो पचमढ़ी और सत पचमढ़ी स्थित है सतपुड़ा में, यह भी होशंगाबाद में ही स्थित है। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक सिंचित तिरासी प्रतिशत सिंचित जिला होशंगाबाद ही है। बाबई में मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कृषि फार्म है। तो दोस्तों इतना आपको होशंगाबाद के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 12 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय उड़ान का अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे कर्नाटक बैंक का एमडी और सीईओ बनाया गया है? तो ये है महाबलेश्वर राव को कर्नाटक बैंक का एमडी और सीईओ बनाया गया है। प्रसार भारती के नए चैनल का नाम क्या है? तो यह है DD retro. DD retro Prasar Bharati का नया चैनल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अशोक देसाई का निधन हुआ, ये कौन थे? तो ये पूर्व अटॉर्नी जनरल थे। दरबार मूव किस केंद्र शासित प्रदेश में होता है? तो यह है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में दरबार मूव होता है। दोस्तों अब ये दरबार मूव है क्या, आपको इसके बारे में बता दें। जैसा कि आपको पता है ग्रीष्मकालीन राजधानी और शीतकालीन राजधानी जम्मू कश्मीर में है, यानी एक बार जम्मू राजधानी रहती है कुछ समय के लिए और उसके दूसरे बाद श्रीनगर रहती है। तो दोस्तों यह कहलाता है दरबार मूव, जो हाल ही में जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडीबी द्वारा कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए भारत को कितनी राशि प्रदान की गई है? तो यह है दो बिलियन डॉलर राशि एडीबी के द्वारा कोविड नाइन्टीन से लड़ने भारत को दी गई है। दोस्तों अब बात आई है एडीबी की, तो आपको इसके बारे में बता दें, एडीबी का full form Asian Development Bank होता है। इसकी स्थापना 19 दिसंबर 1966 में की गई थी। हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है और इसके जो प्रेसिडेंट है वह है मसात्सुगु असाकावा है। तो आपको इतना एडीबी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भीमराव अंबेडकर की जयंती मनाई गई है, यह कौन सी थी? तो यह इनकी एक सौ उनतीसवीं जयंती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व कला दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों विश्व कला दिवस 15 अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का कार्यकारी निदेशक किसे बनाया गया है? तो विरूपाक्ष मिश्रा को यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का कार्यकारी निदेशक बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे पोकर स्टार्स इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो ये हैं महेंद्र सिंह धोनी, जो क्रिकेटर हैं, इन्हें पोकर स्टार्स इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। हाल ही में किसान रथ मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है? तो नरेंद्र सिंह तोमर ने किसान रथ मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कब विश्व धरोहर दिवस यानी वर्ल्ड हेरिटेज डे मनाया गया है? तो दोस्तों यह 18 अप्रैल को मनाया गया है विश्व धरोहर दिवस। दोस्तों इस बार इसकी जो थीम है वह है shared culture, share heritage and shared responsibility, ये रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पर्वत पर भारतीय तिरंगा को प्रोजेक्ट किया गया है? तो यह है मैटरहॉर्न पर्वत, जो स्विट्जरलैंड का सबसे बड़ा प्रोजेक्टर पर्वत है। यहाँ पर भारतीय तिरंगे को प्रोजेक्ट किया गया है। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन का रैपिड परीक्षण करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो यह है राजस्थान। राजस्थान कोविड नाइन्टीन का रैपिड परीक्षण करने वाला पहला राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शटलिंग टू द टॉप किस खिलाड़ी की जीवनी है? तो यह पीवी सिंधु की जीवनी है, शटलिंग टू द टॉप. आपको इसके बारे में याद रखना है और इसके जो लेखक हैं वह हैं कृष्ण स्वामी। आपको पूछा जा सकता है, ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन की लिस्ट में आता है। दोस्तों अब बात आई है राजस्थान की, तो आपको इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है राजस्थान, राजस्थान का मैप भी आप देख पा रहे होंगे। राजस्थान को स्थापना 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास में की गई थी। राजधानी है जयपुर, राज्यपाल हैं कलराज मिश्र। यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वह हैं अशोक गहलोत। राज्यसभा की कुल 10 सीटें हैं और लोकसभा की कुल 24 सीटें हैं राजस्थान में। तो आपको इतना राजस्थान के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने डब्ल्यू एच ओ के फंड में कटौती की है? तो यह है यूएसए। यूएसए ने डब्ल्यू एच ओ के फंड में कटौती की है। दोस्तों बहुत बड़ी कटौती की गई है डब्ल्यू एच ओ के फंड में यूएसए के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वास्थ्य कर्मियों को दस हजार रुपए अतिरिक्त मानदेय देने वाला राज्य कौन सा है? तो यह है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य कर्मियों को दस हजार रुपए अतिरिक्त मानदेय देगा। जो लोग कोविड नाइन्टीन से के खिलाफ लड़ रहे हैं या जो स्वास्थ्यकर्मी उस, उसमें उनकी मदद कर रहे हैं, उनके लिए यह अतिरिक्त मानदेय दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे मध्य प्रदेश सरकार द्वारा कर्मवीर सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? तो ये है देवेंद्र कुमार को मध्य प्रदेश सरकार द्वारा कर्मवीर सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। दोस्तों आपको बता दें, इन्होंने अपनी जान कोविड नाइन्टीन से लड़ते हुए इंदौर में गंवाई है और ये एक टीआई थे जो पुलिस में थे। तो आपको याद रखना है, कर्मवीर सम्मान देवेंद्र कुमार को दिया जाएगा मध्य प्रदेश सरकार द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य फसल बीमा योजना के 2990 करोड़ रुपए देगा? तो यह है मध्य प्रदेश सरकार देगी। जो किसानों की फसल बीमा कराया था उनके लिए 2990 करोड़ रुपए देगी। यहाँ पर दोस्तों रुपए लिखना भूल गया, यहाँ पर रुपए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, one world together at home event किसके द्वारा जारी किया गया है? तो यह डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जारी किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन से फ्री होने वाला राज्य कौन सा है? तो यह गोवा है। दोस्तों हाल ही में कोविड नाइन्टीन से फ्री होने वाला पहला राज्य बना है गोवा।
दोस्तों, बात आई है WHO यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन या वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, तो आपको इसके बारे में बता दें। इसकी स्थापना 7 अप्रैल 1948 में की गई थी। इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसके हेड हैं टेड्रोस अधानोम। तो इतना आपको WHO के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व यकृत दिवस कब मनाया जाता है? तो 19 अप्रैल को विश्व यकृत दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीफा द्वारा ह्यूमैनिटीज हीरोज की सराहना करने के लिए पहल में जोड़े गए पूर्व फुटबॉलर कौन है? तो यह है बाईचुंग भूटिया। बाईचुंग भूटिया को ह्यूमैनिटीज हीरोज की सहायता सराहना करने के लिए फीफा के द्वारा जोड़ा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टॉम एंड जेरी पात्रों को रचने वाले डायरेक्टर का निधन हुआ, ये कौन है? तो ये है जीन डाइच। जीन डाइच ने टॉम एंड जेरी पात्रों को रचा था, इनका हाल ही में निधन हुआ है। ये भी दोस्तों एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में पहली बार कोरोना पॉजिटिव मरीजों का टैग दिया गया है, इससे मैप टच करते ही ट्रेवल हिस्ट्री सामने आ जाएगी। किस राज्य में शुरू किया गया है इसका ट्रायल? तो यह है उज्जैन, मध्य प्रदेश में इसका ट्रायल शुरू किया गया है। दोस्तों बात आई है उज्जैन की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट उज्जैन के बारे में बता दें। दोस्तों उज्जैन का पुराना नाम अवंतिका या उज्जैनी है। राजा विक्रमादित्य ने उज्जैन को अपनी राजधानी बनाया था। उज्जैन में सबसे पहले शून्य का उपयोग ब्रह्मगुप्त के द्वारा किया गया था। भगवान शिव के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग उज्जैन में ही स्थित है। दोस्तों खगोलीय वेधशाला जंतर मंतर राजा सवाई जयसिंह ने बनवाई थी। भरथरी की गुफाएं भी उज्जैन में ही स्थित हैं। तो दोस्तों इतना आपको उज्जैन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कब पृथ्वी दिवस मनाया जाता है? तो इस 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीआरओ द्वारा डिजोरिपो पुल का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो दोस्तों यह है सुबनसिरी नदी पर बीआरओ द्वारा एक पुल का निर्माण किया गया है। दोस्तों ये सुबनसिरी नदी अरुणाचल प्रदेश में बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में योद्धा कल्याण योजना के अंतर्गत आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को लाभ मिलेगा? तो यह है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को लाभ मिलेगा, सरकार इन्हें कुछ राशि प्रदान करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रिलायंस में फेसबुक की हिस्सेदारी खरीदी है, यह कितनी है? तो रिलायंस में फेसबुक ने लगभग 10% की हिस्सेदारी खरीदी है। दोस्तों यह भी जो हिस्सेदारी है वह तैतालीस हजार पाँच सौ सैंतालीस करोड़ रुपए में खरीदी गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? तो 142वां स्थान है वैश्विक प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत का। वही बात करें पहले स्थान की तो पहला स्थान नॉर्वे का है। दोस्तों 2019 में भारत का 140वां स्थान था और 2020 में भारत का 142वां स्थान है, यानी हम दो स्थान पीछे फिसल गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, IMMA के नए अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो यह है राकेश शर्मा। राकेश शर्मा को IMMA का नया अध्यक्ष बनाया गया है। दोस्तों अब ये IMMA है क्या, आपको इसके फुल फॉर्म के बारे में बता दें तो इंटरनेशनल मोटरसाइकिल मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन, ये IMMA का फुल फॉर्म है, जिसका अध्यक्ष हाल ही में राकेश शर्मा को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शांति के लिए बहुपक्षपात और कूटनीतिक अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 24 अप्रैल को यह दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस यूएन संगठन द्वारा भारत में लॉकडाउन लर्नर्स सीरीज की शुरुआत की गई है? तो यह है यूएनओडीसी के द्वारा, यूएन जो यूएन संगठन है इसके द्वारा भारत में लॉकडाउन में लर्नर्स सीरीज की शुरुआत की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व मलेरिया दिवस प्रत्येक 25 अप्रैल को मनाया जाता है। इस बार इसकी जो थीम है वह zero malaria starts with me रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन के पहले मंगल अन्वेषण मिशन का नाम क्या है? तो यह है दोस्तों तियानवेन फर्स्ट, यह चीन का पहला मंगल अन्वेषण मिशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के मुख्य सतर्कता आयुक्त किसे बनाया गया है? तो यह है संजय कोठारी। दोस्तों यहाँ पर कीड़ नहीं, यहाँ पर किसे है, तो यह है संजय कोठारी को भारत में मुख्य सतर्कता आयुक्त बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व बौद्धिक संपदा दिवस की थीम क्या है? तो इनोवेशन फॉर ग्रीन फ्यूचर, ये विश्व बौद्धिक संपदा दिवस की थीम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाबुक मारने की सजा हाल ही में किस देश ने खत्म की है? तो यह है सऊदी अरब। सऊदी अरब ने चाबुक मारने की सजा हाल ही में खत्म की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच एयर एक्सरसाइज कैंसिल हुई है, इसका नाम क्या है? तो प्रीमियर एक्सरसाइज इस एक्सरसाइज का नाम था जो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच की जानी थी। दोस्तों आपको बता दें, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच ऑसेंडेक्स एक्सरसाइज भी की जाती है। इसकी स्पेलिंग है AUSINDX। ये एक्सरसाइज भी भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने कोविड फार्मा ऐप लॉन्च किया है? तो यह आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश राज्य ने कोविड फार्मा ऐप लॉन्च किया है, जिसके द्वारा खांसी जुकाम की दवाई खरीदने वालों पर नजर रखी जाएगी कोविड फार्मा ऐप के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस पाकिस्तानी क्रिकेट पर, क्रिकेटर पर 3 साल का बैन लगाया गया है? यह है उमर अकमल, जो कामरान अकमल के भाई हैं, इन पर हाल ही में 3 साल का बैन लगाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों 2019 में भारत का शीर्ष निर्यातक क्षेत्र कौन सा बना है? तो यह बना है रसायन। भारत का शीर्ष निर्यातक क्षेत्र जो बना है वह रसायन बना है 2019 और 20 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पृथ्वी कर पास के गुजरे क्षुद्र ग्रह का नाम क्या है? तो यह है उन्नीस अंठानवे ओ आर जेड यानी 1998 ओ आर जेड। यह क्षुद्र ग्रह पृथ्वी के पास से होकर गुजरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई द्वारा म्यूचुअल फंड के लिए एक विशेष लिक्विडिटी सुविधा पैकेज कितने रुपए का है? तो यह है पचास हजार करोड़ रुपए का। आरबीआई के द्वारा म्यूचुअल फंड के लिए एक विशेष लिक्विडिटी सुविधा का पैकेज दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में डोपिंग के कारण चार साल के लिए किस रनर पर बैन लगाया गया है? तो यह है झूमा खातून। झूमा खातून को चार साल का बैन लगाया गया है डोपिंग के मामले में। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कब अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस मनाया जाता है? दोस्तों 29 अप्रैल को नृत्य दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप का आयोजन भारत की किस जगह, किस देश में कराया जाएगा? तो यह है सर्बिया। भारत की जगह सर्बिया में आयोजन किया जाएगा विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीटर्सबर्ग क्लाइमेट डायलॉग में भारत की तरफ से किसने प्रतिनिधित्व किया है? तो यह है प्रकाश जावड़ेकर। प्रकाश जावड़ेकर ने इस पीटर्सबर्ग क्लाइमेट डायलॉग में हिस्सा लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे यूएन में भारत का स्थायी सदस्य चुना गया है? तो यह है टी एस तिरुमूर्ति को यूएन में भारत का स्थायी सदस्य चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा फसल बीमा की राशि कित-, कितनी प्रदान की गई है? तो दोस्तों 2990 करोड़ रुपए मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा फसल बीमा की राशि प्रदान की गई है। 5G नेटवर्क क्षमता बढ़ाने नोकिया के साथ एक बिलियन का समझौता किस कंपनी ने किया है? तो यह है एयरटेल। एयरटेल ने 5G नेटवर्क की क्षमता बढ़ाने नोकिया के साथ एक बिलियन का डॉलर समझौता किया। तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने बात की अप्रैल माह के करंट अफेयर के बारे में। दोस्तों अगर आप हमें फॉलो करना चाहते हैं और इस वीडियो की पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसके अलावा आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक कीजिए, वीडियोस को अपने अन्य साथियों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, जिस चैनल का नाम है STUDYUNIVERSE। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।